Good evening, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का All Exam Place पे। मैं हूं Rohit Khera. Good evening. चलिए तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज की क्लास, जहां पर हम करने वाले हैं मध्य प्रदेश के इतिहास से संबंधित प्रश्न जो कि आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं असिस्टेंट प्रोफेसर एग्जाम्स के लिए। तो जल्दी से जुड़ जाइए और शेयर कर दीजिए इस वीडियो को। चलिए, good evening Rupendra Rana ji, Kanha Sharma ji, Sadhana Patel ji, good evening. चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। इसके साथ साथ दोस्तों आपने अभी तक हमारा ऐप डाउनलोड नहीं किया तो ऐप डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको कोर्स मिल जाएगा, टेस्ट सीरीज मिल जाएगी। जी हाँ, exam syllabus, job notification, previous year paper, सब कुछ आपको ऐप पर मिल जाएगा। इसके अलावा आप टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लीजिए, कोई भी एग्जाम अपडेट आती है तो सबसे पहले टेलीग्राम पे आपको मिलती है। इसके अलावा आप टेलीग्राम यूज नहीं करते हैं अगर, तो Whatsapp Group पे जुड़ना चाहते हैं तो इस नंबर पे आप मुझे हाई करके भेज सकते हैं और Whatsapp Group को भी क्या कर सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों अगर कर रहे हो आप असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी तो पेपर वन आपको मिल जाएगा बहुत ही कम फीस में, छह सौ निन्यानवे रुपये में कंप्लीट पेपर वन मिल जाएगा। और टेस्ट सीरीज केवल अगर आप लेना चाहते हैं तो वो आपको मिल जाएगी वन नाइन्टी नाइन की, एक सौ निन्यानवे रुपये की। तो ये जरूर ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। कोई डाउट लगे तो आप कमेंट में पूछ लीजिएगा। चलिए पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे कि which of the following composition is related to Raja Bhoj. जी हाँ, राजा भोज की इनमें से कौन सी कंपोजिशन है यानी रचनाएं हैं, ये आपको बताना है। ऑप्शन में आपको विद्या विनोद है, सरस्वती कथा है और आपका सारस्वत कंठ अपकरण है और युक्ति कल्पतरु है, और ऊपर के सभी ऑप्शन भी यहाँ पर शामिल हैं। गुड इवनिंग, बहुत बहुत स्वागत है आप लोगों का। चलिए जल्दी से आंसर कीजिए भाई। राजा भोज की बात हो रही है यहाँ पर। जी हाँ, अब इनकी देखा जाए तो राजा भोज की काफी सारी रचनाएं जो हैं वो फेमस है, है ना, जिसमें से कुछ रचनाएं यहाँ पर आपको दे रखी हैं। हाँ, इसके अलावा भी आप देखेंगे तो इनकी बहुत सारी जो रचनाएं हैं वो फेमस हैं। चलिए, हाँ, तो मेरे हिसाब से इसका आंसर तो आप तुरंत दे पाएंगे बिल्कुल।
हाँ बहुत बढ़िया, बिल्कुल उपयुक्त सभी अगर आप देखेंगे तो जो रचनाएं हैं ये सब राजा भोज की रचनाएं हैं। इसके अलावा अगर मैं राजा भोज की बात करूं तो कौन से वंश से संबंध रखते हैं, तो ये तो सभी को पता है, परमार वंश से इनका संबंध है, है ना। परमार डायनेस्टी से बिलोंग करते हैं, परमार वंश से बेसिकली इनका संबंध है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो लगभग आप देखेंगे तो इनके नाम पर 84 से ज़्यादा टेक्स्ट जो हैं मेंशन है, 84 से ज़्यादा रचनाएं आप देखेंगे राजा भोज ने बेसिकली आपकी की है, जिसमें अगर आप देखेंगे जैसे आपका भोज प्रबंध करके एक रचना है, है ना। इसके अलावा आपका भोजव्रती या राजा मातृदंड के ऊपर एक रचना है। तो बहुत सारी रचनाएं जो हैं इसके इनके बारे में मेंशन आपको देखने को मिलेंगी। चलिए अगला है कि which of the following place is known as the capital of Kushwaha और कचघटा। जी हाँ, कुशवाहा या कच पछाकट के नाम से जो राजधानी है उनकी वो कौन सी थी, ये आपको बताना है। चलिए ऑप्शन में आपको दे रखा है भाई साहब, which of the following known as capital of Kushwaha, है ना, कुशवाहा राजाओं की जो राजधानी रही वो कौन सी राजधानी रही ये आपको बताना है। ऑप्शन में बानमोर है, ऑप्शन में सिहोनिया है, खजुराहो है और साभलगढ़ है। तो मेरे हिसाब से इसका भी आंसर आप तुरंत दे पाएंगे। चलिए जल्दी से आंसर कीजिए, हाँ फटाक से कमेंट कीजिए, जल्दी से आंसर कीजिए। बिल्कुल हाँ, देखो बहुत सारे वंश हैं, है ना। अब उसमें से एक आपका कुशवाहा है, अब इसके बारे में आपको बताना है बेसिकली। चलिए बिल्कुल सी ऑप्शन। देखिए अगर मैं यहां पर बात करूं तो यहां पर अगर आप देखेंगे सिहोनिया जो है ये इनकी बेसिकली क्या रही, कैपिटल रही। और सिहोनिया जो बेसिकली है कहाँ पे, मध्य प्रदेश में। तो वर्तमान में देखेंगे तो जो मुरैना है, है ना, वर्तमान में देखेंगे जो मुरैना है वो बेसिकली आपका रहा। तो ये याद रखिएगा सिहोनिया जो कि वर्तमान में आप देखेंगे बेसिकली आपका मुरैना का जो हिस्सा है वो आपको देखने को मिलता है। और बेसिकली आप देखेंगे उस टाइम पे अगर आप देखेंगे तो गुज्जर प्रतिहारों का बेसिकली आपका क्या था, वो आपका एक्चुअल में हिस्सा था। और उस टाइम पे ज़्यादातर वहीं पे आप देखेंगे नाइन्थ सेंचुरी के आसपास की बात है ये, है ना। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। बिल्कुल चलिए, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, इसमें क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है। हाँ, इसके अलावा बाकी तो आपको पूछेगा नहीं। बाकी सियोनिया में एक शिव मंदिर है जो कि इनके द्वारा ही बनवाया गया है, कुशवाहा राजाओं के द्वारा ही बनवाया गया है, तो ये भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। आ, मैं साइड हुई हो ही जाता हूँ भाई, नहीं तो आप बोलोगे साइड ही नहीं होते सर। चलिए, बोल रहा है who was the founder of Chandel dynasty. जी हाँ, चंदेल डायनेस्टी के संस्थापक कौन थे भाई साहब? चंदेल डायनेस्टी के जो संस्थापक थे वो कौन थे? हाँ चलिए बताइए भाई, चंदेलों के फाउंडर की बात हो रही है यहां पर। हाँ कीजिए कमेंट। बिल्कुल, अगर आप देखेंगे तो आपको बिल्कुल नानुक का नाम देखने को मिलता है। जी हाँ, अगर आप देखेंगे चंदेल जो हैं उसमें आपको नानुक का नाम देखने को मिलता है, और बिल्कुल याद रखिएगा। हाँ, अगर आप फाउंडर की ओर देखेंगे तो नानुक का नाम आपको इसमें देखने को मिलेगा। चलिए, हाँ बिल्कुल, एटीन, 1831 से लेके 1845 के बीच में जो टाइमिंग है, है ना, 1831 से लेके 1845 के बीच में जो टाइम पीरियड है वो बेसिकली आपका नानुक का है। और फाउंडर के रूप में आप देखेंगे तो नानुक जो थे ये जाने जाते थे बेसिकली आपके चंदेलों के। इसके अलावा आप देखेंगे इनका एम्पायर आप देखेंगे यमुना से लेके बेसिकली आप देखेंगे नर्मदा तक फैला हुआ था, है ना। हाँ, हाँ, चलिए नेक्स्ट देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Rani Lakshmibai got gallantry well while fighting against the British commander. जी हाँ, रानी लक्ष्मीबाई ने किस ब्रिटिश कमांडर से लड़ते हुए वीरता प्राप्त की थी, ये आपको बताना है। अब ये भी क्वेश्चन आपको आ सकता है, रानी लक्ष्मीबाई पे काफी क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, है ना, और ये आपको बताना है। हाँ, इसके अलावा कहां पर शहीद हुई थी रानी लक्ष्मीबाई, ये भी कल एक क्वेश्चन मैंने आपको करवाया था, वो भी आपका एग्जाम में आ चुका है।
चलिए देखिए, अगर आपको थ्योरी लेक्चर देखने डिटेल में तो आप ऐप डाउनलोड कीजिए, ऐप पर आपको मिलेंगे थ्योरी लेक्चर, है ना। एप्लीकेशन पे आपको थ्योरी लेक्चर मिलेंगे। जी हाँ, डिटेल में जो थ्योरी लेक्चर्स हैं वो आपको एप्लीकेशन में मिलेंगे। छः बजे एमसीक्यू का टाइम है, है ना, यहाँ पर एमसीक्यू डिस्कस होंगे। थ्योरी लेक्चर ऐप पर मिलेंगे, एप्लीकेशन पे मिलेंगे। चलिए बताइए भाई साहब इनके बारे में। इसके अलावा आपको एक क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि भाई रानी लक्ष्मीबाई के साथ उनकी सहायिका कौन थी, है ना, ये क्वेश्चन भी आपको देखने को मिल सकता है, तो वो भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। रानी लक्ष्मीबाई के साथ सहायिका के रूप में कौन था, है ना, वो भी आपको आ जाता है कई बार, तो वो भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, है ना। बिल्कुल तात्या टोपे के बारे में पूछ लेगा, है ना, कि तात्या टोपे को फांसी कहाँ दी गई, इस तरह से क्वेश्चन आपको आ जाएगा, है ना, या फिर बेसिकली उनको कहाँ से पकड़ा गया, है ना। तो कई बार आपको ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं, तो याद रखिएगा। ह्यूज रॉस जो थे बेसिकली आपके, है ना, ह्यूज रॉस जो थे बेसिकली आपके ये पीछे गए थे। ह्यूज रॉस जो थे ये आपके क्या थे, पीछे गए थे, है ना। और बेसिकली आर्मी जो थी कोटा सराय के पास में आप देखेंगे, है ना, कोटा सराय के पास में देखेंगे बिल्कुल आपका, है ना, कैप्टन ह्यूज रॉस, है ना, कैप्टन ह्यूज रॉस जो थे ये बेसिकली आपके थे। तो यहाँ पर थोड़ा सा मुझे लगता है ऑप्शन थोड़ा सा गलत दे रखा है, हाँ हाँ ठीक है, बिल्कुल। तो याद रखिएगा ह्यूज रॉस जो थे इनके पीछे गए थे रानी लक्ष्मीबाई के साथ में। आपको पता होना चाहिए इनकी सहायिका कौन थी, झलकारी बाई थी, है ना, ये भी क्वेश्चन आ जाता है। तो झलकारी बाई का नाम भी आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, इस पे भी आपको क्वेश्चन आ सकता है, है ना, ये इनके साथ में ही थी, है ना, झलकारी बाई। इसके अलावा आप देखेंगे बेसिकली अगर आप देखेंगे कहाँ से पकड़ा गया तो ये भी याद रखिएगा ग्वालियर, है ना, ग्वालियर से बेसिकली आपका क्या है, यहीं पर बेसिकली शहीद हो गई थी, है ना। तो ये कुछ ऐसे क्वेश्चंस हैं जो आपको डायरेक्ट बिल्कुल देखने को मिल सकता है, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, अगला है which region of Madhya Pradesh was called Jajak Bhukti during Chandel ruler. किस एरिया को जजक भुक्ति के नाम से जाना जाता था, ये आपको बताना चंदेलों के टाइम पे, है ना, बिल्कुल बिल्कुल। और सिंधिया का कहा जाता है इसमें काफी वो रोल था पकड़ाने में, और 1857 का जो बेसिकली आपका हुआ था, है ना, उसको दबाने में आप देखेंगे तो सिंधिया का काफी रोल माना जाता है कि सिंधिया ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को दबाने में काफी वो किया, है ना। क्योंकि आप देखेंगे एक तो शुरू से ही ब्रिटिशर्स के तरफ आप देखेंगे सिंधियास का वो रहा, ऐसा नहीं है। जैसे आप पढ़ेंगे ट्रिटी ऑफ ग्वालियर, है ना, ग्वालियर की ट्रिटी पढ़ेंगे आप, है ना, ट्रिटी ऑफ ग्वालियर के बारे में जब पढ़ेंगे तो उसमें भी आपने देखा है कि भाई 1817 वाली जो ट्रिटी है उसमें ब्रिटिशर का सपोर्ट किया पिंडारियों को दबाने के लिए, है ना, बेसिकली। तो ये चीजें आपको देखने को मिलती हैं। अब यहाँ पर चंदेल की बात हो रही है। अब चंदेल में भाई जजाक भुक्ति के किस नाम से जाना जाता था, तो मेरे हिसाब से सभी को क्लियर होगा, बुंदेलखंड जो रीजन है आपका, है ना, बुंदेलखंड रीजन को हम क्या है जजाक भुक्ति के नाम से जानते हैं। और ये बेसिकली जजाक भुक्ति वो रीजन होता है जो कि यमुना और बेसिकली किसके बीच का रीजन, यमुना एंड नर्मदा के बीच का रीजन। जी हाँ, नर्मदा नदी और यमुना नदी के बीच का जो रीजन है वो बेसिकली आपका जजाक भुक्ति के नाम से आप देखेंगे जाना जाता है। और बेसिकली आप देखेंगे तो बुंदेलखंड वाला जो हिस्सा है बिल्कुल वो आपको ध्यान रखना है। हाँ बिल्कुल, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, जजाक भुक्ति कई जगह मिलेगा, जजाक मिलेगा, है ना, और कई जगह आपको झिझोती करके मिलेगा। तो ये सब वही चीजें हैं, कई जगह जजाक भुक्ति के जगह झिझोदी लिख दे, जिजाक लिख दे, है ना, तो ये सब एक ही चीज है। क्वेश्चन आपको आ सकता है, तो बुंदेलखंड याद रखिएगा, है ना। और बाकी तो इसमें पूछेगा नहीं। इसके अलावा आप देखेंगे जो मेन महोबा हो गया, छत्रसाल वाला क्षेत्र हो गया बेसिकली आपका, है ना, आला उदल का जहाँ जन्म हुआ महोबा में, तो वो एरिया भी आपका बेसिकली आप देखेंगे आपका कहलाता है, ठीक है। चलिए अगला देखिए, which capital was change to Khajuraho as new capital by Chandel ruler. जी हाँ, चंदेल शासक द्वारा नई राजधानी के रूप में खजुराहो कर दी गई थी। और वो कौन से बेसिकली आपके राजा थे जिन्होंने खजुराहो को एज अ कैपिटल बनाया, ये आपको बताना है। चलिए, खजुराहो को एज अ कैपिटल राजधानी बनाने वाले राजा कौन थे, ये आपको बताना है। अब देखिए खजुराहो की बात आती है तो खजुराहो के टेम्पल काफी फेमस है, उस पे क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा, है ना। तो जैसे आपको चतुर्भुज टेम्पल पे क्वेश्चन आता है कि चतुर्भुज टेम्पल कहाँ पर है, है ना, तो याद रखिएगा चतुर्भुज टेम्पल जो है बेसिकली ये कहाँ पर है, है ना, ये भी ध्यान रखिएगा, इस पे आपको क्वेश्चन आ जाता है, है ना। और बेसिकली भगवान विष्णु का टेम्पल है, है ना। और बेसिकली आप देखेंगे यशोवर्मन जो है बेसिकली उसके द्वारा बेसिकली आपका क्या बनवाया गया था, ये बेसिकली आपका बनवाया गया था। चलिए क्लियर है सभी को? हाँ, इसके बाद अगर मैं बात करूं इसकी तो इसमें आप रखिएगा जो धंग देव थे, है ना, धंग देव ने बेसिकली अपनी कैपिटल जो है बेसिकली क्या खजुराहो कर दी थी, याद रखिएगा धंग देव, है ना।
हाँ बिल्कुल, अगर आप देखेंगे शुरुआत में जो फाउंडर थे नानुक, तो नानुक ने जो कैपिटल रखी थी वो महोबा रखी थी, है ना। प्रेजेंट डे देखेंगे तो महोबा कालिंजर के नाम से जिसे जाना जाता था, महोबा रखी थी नानुक ने। नानुक ने महोबा रखी थी, कालिंजर रखी थी बेसिकली। बाद में बाद में बेसिकली आपका धंगदेव ने ये जो कैपिटल है उसे क्या कर दिया, खजुराहो कर दिया। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, हो सकता है इस पे आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाए, है ना। और बेसिकली इस पे क्वेश्चन आ सकता है, है ना। हाँ, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, मे बी इस पे क्वेश्चन आपको देखने को एग्जाम में मिल जाए। और जजाक भुक्ति वाला इस पे क्वेश्चन आपको आ सकता है, ये भी याद रखिएगा, जजाक भुक्ति वाला भी क्वेश्चन आपको आ सकता है। चलिए आगे बढ़े, कोई डाउट है इसमें? मैराथन मैं अभी करवा दूंगा, बिल्कुल अभी करवाऊंगा, है ना, कुछ टाइम में। चलिए अगला है, which ruler founder founded the Parmar dynasty. जी हाँ, परमार वंश की स्थापना जो है किस डायनेस्टी ने की। अब इस पे भी डायरेक्ट आपको देखने को क्वेश्चन मिलेगा। जी हाँ, परमारों की स्थापना किसने की भाई साहब, है ना। ऐसे ही आपको गुज्जर की पूछ लेगा, है ना, ऐसे ही आपको चंदेल की पूछ लेगा, है ना, ऐसे ही मालवा का पूछ लेगा कि मालवा में जो बेसिकली रहे उनमें स्थापना किसने की। तो ये क्वेश्चन कॉमन है जहां पर आपको फाउंडर पूछा जाता है, है ना, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। <coughs> हाँ बिल्कुल बी, बिल्कुल। तो परमार की अगर आप स्थापना की अगर देखेंगे यहाँ पर, तो परमार का ओरिजिनल आप देखेंगे तो उपेंद्र, जी हाँ बेसिकली आप देखेंगे तो उपेंद्र और कृष्णा राजा, जिसको दूसरे नाम से आप देखेंगे, है ना, तो उपेंद्र हो या कृष्णा राजा, है ना, कृष्ण राजा, ये याद रखिएगा नाम दोनों एक ही हैं, ठीक है। कई जगह आपको बेसिकली फाउंडर में आपको किसका नाम मिलेगा, कृष्णा राजा मिलेगा, है ना, बेसिकली उपेंद्र ही इन्हें कहते हैं, है ना। तो कृष्णा राजा हो या उपेंद्र हो, ये दोनों एक ही हैं, ये ध्यान रखिएगा, इस पे आपको क्वेश्चन आ जाएगा, है ना, मालवा रीजन में, बिल्कुल ठीक है। और एरिया की बात करें तो पूरा आपका राजस्थान का कुछ पार्ट हो गया, है ना, मालवा का पार्ट हो गया, उज्जैन वाला पार्ट हो गया, ये पूरा पार्ट आपका क्या है बेसिकली इनके अंडर में था। इसके बाद काफी मतलब आपके वो आए, है ना, इसके बाद काफी आपको वो देखने को मिले। कैपिटल की बात करें तो भाई बैरक बैरकिंग बैरकिंग करके सेकंड जो थे परमार राजा, उन्होंने कैपिटल उज्जैन से क्या कर दी थी, धार कर दी थी। तो एक क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि परमार राजा कौन से थे जिन्होंने अपनी कैपिटल उज्जैन से धार कर दी। तो ये ऐसे क्वेश्चन भी आपको देखने को मिल जाएंगे, तो ये भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। बाकी तो इसमें जो चीजें बनेंगी वो हम देख ही रहे हैं। चलिए अगला देखिएगा, बोला है which dynasty was originally rule in medieval period in eastern part of Madhya Pradesh. इनमें से कौन सी बेसिकली वंश था जो हमारे मध्य प्रदेश के पूर्व वाला जो हिस्सा है उसमें बेसिकली क्या करता था, शासन करता था। ऑप्शन में गोंड है, मराठा है, राजपूत है और मौर्य है। तो मेरे हिसाब से ये क्लियर होगा। देखो राजा भोज ना बाद में आए, है ना। राजा भोज की अगर बात करें तो बहुत ज्यादा आफ्टर सिद्धू राज, जी हाँ सिद्धू राज के बेटे थे राजा भोज, है ना। ग्यारह एक हजार से एक हजार पचपन एडी के आसपास में आप देखोगे तो राजा भोज का नाम मिलता है और उसी के नाम पे आप देखेंगे जो भोजपाल है, भोजपाल बना, भोजपाल से भोपाल बना, है ना। तो प्रेजेंट डे भोपाल आप देखेंगे बेसिकली उन्हीं के नाम पे, राजा भोज के नाम पे, है ना। और उनके नाम पे एक गांव है जो कि है भोजपुर, है ना, वो फाउंड किया, जहां पर आपने देखा होगा सबसे बड़ा शिवलिंग वहां पर है भोजपुर में। और साथ में वहां पर उन्होंने एक साइक्लो साइक्लोपियन डैम जो है वो कंस्ट्रक्ट किया था। उसके अलावा आप देखेंगे तो 80 प्लस टेक्स्ट जो थे राजा भोज ने बेसिकली आपका क्या किए थे, बिल्कुल आपका मेंशन किए थे। इसके अलावा आप देखेंगे उनके बारे में आईने अकबरी तक में बेसिकली आपका क्या है मेंशन है बाकायदा, है ना। और इसके अलावा आप देखेंगे तो बहुत सारी चीजें उनके बारे में है। अगर उन पे जाऊंगा तो राजा भोज पे ही एक लेक्चर आपका क्या हो जाएगा, हो जाएगा, बट उतना नहीं जाना अपने को। फिलहाल ये क्वेश्चन की बात हो रही है। तो अगर आप देखेंगे तो जो ईस्ट वाला पार्ट है, ईस्ट वाला पार्ट में आप देखेंगे तो कौन सा आएगा, जबलपुर वाला रीजन आ जाएगा ना। जबलपुर हो गया आपका और बेसिकली आपका मंडला वंडला वाला पार्ट हो गया, है ना। तो ये पार्ट आप देखेंगे तो वहां पर गौड़ राजाओं का बेसिकली क्या था, राज था, है ना। गौड़ राजवंश का बेसिकली आप देखेंगे यहाँ पर क्या था, राज था। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। गौड़ राजा, अब गौड़ राजा की बात करें तो वही आपका कौन सा पीरियड रहा होगा, तो 15 से 17 के बीच वाला जो पीरियड है वो बेसिकली आपका पीरियड रहा होगा यहाँ पर, है ना। तो ये थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा इनकेस आ जाए। जैसे गौड़ ऑफ गरा के नाम से जिन्हें जाना जाता था, तो साउथ ईस्ट पार्ट जो है पूरे मध्य प्रदेश का ना, मतलब आपका दक्षिण पूर्व वाला जो पार्ट है ना, पूरा का पूरा दक्षिण पूर्व वाला पार्ट हमारे मध्यकाल में आप देखेंगे तो गौड़ों का रहा, है ना। जैसे गड़ा के गौड़ भी कहते थे। और 15वीं शताब्दी का टाइम होगा, फिफ्टीन सेंचुरी के आसपास का टाइम है, फिफ्टीन सेंचुरी से लेके सेवनटीन सेंचुरी तक। उसके बाद तो ब्रिटिशर्स आ ही चुके थे और उन्होंने अपने हाथ में ही ले ली थी चीजें। और अगर आप बात करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे बेसिकली <clears throat> रामनगर इंस्क्रिप्शन जो है वहां पर आप देखेंगे तो चौवन गौड़ राजाओं का नाम मेंशन है। रामनगर इंस्क्रिप्शन से आप देखेंगे है ना। तो चौवन गौड़ राजाओं का बेसिकली क्या है आपको मेंशन देखने को मिलता है। 54 आपके गौड़ राजा बेसिकली उस टाइम पे आप देखेंगे रहे। इसके अलावा आप देखेंगे इसमें जो नाम आता है तो संग्राम शाह का नाम आता है, है ना। संग्राम शाह का नाम आपको ऊपर देखने को मिलेगा, है ना। संग्राम शाह ये बेसिकली आपके गौड़ राजा थे। और ये जो थे ना 48, है ना, 48 नंबर के राजा थे, 48वें नंबर के बेसिकली आपके क्या थे, राजा थे। और इन्होंने लगभग आप देखेंगे बयालीस किले जीते, सॉरी बावन किले जीते थे, बावन किले इन्होंने जीते थे। इनका नाम इसलिए ज्यादा फेमस है क्योंकि लगभग आप देखेंगे बावन फोर्ट्स पे इन्होंने कब्जा कर लिया था, किले जीत लिए थे संग्राम शाह ने। 48वें गौड़ राजा थे बेसिकली। इसके अलावा आप देखेंगे जो चौरागढ़ फोर्ट है नरसिंहगढ़ पे, है ना, तो क्वेश्चन आता है चौरागढ़ फोर्ट कहाँ पर है, नरसिंहगढ़ पे। तो ये भी आप देखेंगे कैप्चर किया था और ये भी आपको रामनगर जो इंस्क्रिप्शन है उसमें आपका मेंशन है बाकायदा, है ना। इसके अलावा आप देखेंगे यहाँ पर संग्राम शाह की क्या होती है, डेथ हो जाती है तो इनके बेटे होते हैं बेसिकली। कौन बेटे की बात करें तो दलपत शाह इनके बेटे हैं ना, दलपत शाह, दलपत शाह इनके बेटे, है ना। सन जो हैं इनके वो हैं दलपत शाह, बेटे इनके दलपत शाह, उन पे भी आपको क्वेश्चन आ जाता है दलपत शाह पे, है ना। अगर मैं दलपत शाह की बात करूं तो दलपत शाह की जो शादी है वो होती है बेसिकली आपकी दुर्गावती से, है ना, दुर्गावती से। तो आप दुर्गावती को जानते ही हैं भाई, कितना फेमस आपको नाम हिस्ट्री में देखने को मिलेगा दुर्गावती पे। और दुर्गावती पे आप देखेंगे क्वेश्चन भी आपको काफी आते हैं, है ना। तो चंदेल राजकुमारी दुर्गावती से इनकी शादी होती है। उसके अलावा आप देखेंगे दलपत शाह की मृत्यु के बाद जो होता है ना वो बेसिकली आपका दुर्गावती हाथ में अपना ले लेती है और जो उनका माइनर बेटा रहता है, है ना, बिल्कुल वीर नारायण, उसे एजा क्या करते हैं, घोषित कर दिया जाता है वहां का राजा। लेकिन मुगल एम्परर ये नहीं चाहता, है ना, तो मुगल एम्परर अटैक कर देता है अकबर के कहने पर। और आसफ खान जो हैं बेसिकली आपके उस टाइम पे मानिकपुर में अटैक करते हैं, जो कि गवर्नर होते हैं मुगल के, है ना। और राना रानी दुर्गावती के साथ इनका क्या हो जाता है, युद्ध छिड़ जाता है। तो ये पूरी कहानी है, जब आप पढ़ेंगे इसके बारे में तो बहुत सारी चीजें पढ़ेंगे। और रानी दुर्गावती बाकायदा अकबर की आर्मी के खिलाफ बाकायदा क्या करती हैं, युद्ध लड़ती हैं, है ना। उसके बाद आप देखेंगे पूरी चीजें आपकी चलती जाती है और ये चीजें आपको देखने को मिलेंगी। इसके अलावा इसमें क्वेश्चन देखने को मिलते हैं काफी ज्यादा, है ना, तो ये थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। चलिए अगला देखिए, who was the most powerful king of Parmar dynasty. Parmar वंश के जो सबसे शक्तिशाली राजा हैं, है ना, उसके बारे में बात करनी है, सबसे शक्तिशाली। तो मेरे हिसाब से ये क्वेश्चन क्लियर क्वेश्चन है, क्लियर कट क्वेश्चन है। अगर सबसे शक्तिशाली की बात करेगा, सबसे फेमस की बात करेगा, तो भाई वो थे राजा भोज। जी हाँ, राजा भोज अगर आप देखेंगे परमार के सबसे फेमस और सबसे शक्तिशाली राजाओं में से एक थे। राजा के साथ साथ वो एक अच्छे कह सकते हो आप क्या थे, बेसिकली कवि भी थे, एक अच्छे फिलोसोफर भी थे, क्योंकि उन्होंने काफी ग्रंथ भी यहाँ पर लिखे, 80 प्लस ग्रंथ आप देखेंगे यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं। और कैपिटल की बात करें तो उस टाइम पे इनकी कैपिटल जो थी वो धार हुआ करती थी, है ना। धार जो थी इनकी बेसिकली आपकी क्या थी, कैपिटल थी, ये याद रखिएगा। इसके अलावा आप देखेंगे इनके पिता, मैंने ऑलरेडी बताया आपको, पिता थे आपके बेसिकली सिद्धू राज, है ना, <clears throat> तो वो इनके पिता हुआ करते थे। और बाद में फिर आप देखेंगे तो ये चीजें आपकी काफी देखने को मिलती हैं। बिल्कुल, चलिए आगे बढ़े। नेक्स्ट क्वेश्चन है राजा भोज के, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाँ चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है Raja Bhoj, where the centre of Raja Bhoj. जी हाँ, राजा भोज का जो सेंटर है वो कहाँ पे था, है ना। राजा भोज का जो सेंटर है वो आ, किसका था, योग प्रैक्टिस के लिए, मेडिसिन का था, या आर्चरी का था, या संस्कृत स्टडी का था। हाँ, ये इतना ही है। राजा भोज के भी ज्ञान के अर्थ के नहीं, ये क्वेश्चन इतना ही है, है ना। राजा भोज जो सेंटर है वो कहाँ पे था, है ना, ये बस इतना ही है, बाकी नहीं है। राजा भोज जो है बेसिकली आपका सेंटर कहाँ पे था, ये इतना ही क्वेश्चन है बस। राजा भोज के जो सेंटर थे वो कहाँ पे थे, ठीक है, ये इतना ही क्वेश्चन है बस, ठीक है। राजा भोज सेंटर, ठीक है, और वो किसके सेंटर थे, योग प्रैक्टिस के थे, मेडिसिन के थे, आर्ची के थे, या फिर आपके बेसिकली संस्कृत स्टडी के थे। हाँ हाँ बिल्कुल, भोजशाला अगर आप देखेंगे तो राजा भोज का जो भोजशाला, एक्चुअली में करेक्ट क्वेश्चन आप देखेंगे तो राजा भोज का जो भोजशाला है वो किसका सेंटर था, ये एक्चुअली में क्वेश्चन है, है ना। तो ये सभी को पता है राजा भोज का जो भोजशाला था वो संस्कृत अध्ययन का क्या था, बेसिकली सेंटर था। संस्कृत यहाँ पर बेसिकली आप देखेंगे उसका मेन सेंटर था बेसिकली, है ना। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा।
और इस पे अगर मैं बात करूं तो आपको पता है इसमें वाद विवाद भी चलता रहता है, क्योंकि भाई साहब सरस्वती पूजा के टाइम पे आपको पता है सरस्वती सदन जो है बेसिकली राजा भोज ने 1034 में बेसिकली आपका धार में बनाया। और इस पे आप देखेंगे तो यहाँ पर थोड़ा सा भोजशाला में आप देखेंगे जो एरिया है वहां पर आपका कमील मौला मस्जिद भी है, जिसके कारण आप देखेंगे हिंदू और मुस्लिम्स में बाकायदा यहाँ पर क्या होता है, वो चीज भी कई बार देखने को मिली है न्यूज में, है ना। तो जो भोजशाला में आपका बेसिकली है एरिया, वहां पर आपको मस्जिद है। इस कारण आपने देखा होगा कई बार सरस्वती पूजा भी साथ में पड़ी थी और रमजान भी का टाइम था और या फिर उस टाइप का टाइम था, तो वहां पर आपका क्लेश भी बसंत पंचमी और बेसिकली आपका वो साथ में पड़ी थी, है ना। तो ये चीजें हो जाती है कई बार, और ये काफी उसमें था, हाई कोर्ट तक मामला पहुंच गया था, तो ये थोड़ा सा फेमस है भोजशाला, है ना। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन आपको आ सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, बोल रहा है निम्नलिखित में से किस राजा को ध्रुपद संगीत का संरक्षक कहा गया? Which of the following king is called patron of Dhrupad music. जी हाँ, ध्रुपद म्यूजिक के लिए किस राजा को बेसिकली आप कहेंगे? ऑप्शन में है मानसिंह तोमर, राजा अशोक, राजा भोज और राजा कीर्तिपाल। चलिए, हाँ बिल्कुल, चलिए तो मेरे हिसाब से क्वेश्चन आप बता सकते हैं। अगर आप पढ़ेंगे ध्रुपद संगीत की तो संगीत के लिए आप देखेंगे संगीत नगरी के रूप से आप देखेंगे, है ना। तो संगीत के लिए फेमस जो है हमारा क्या फेमस है? ग्वालियर फेमस है, है ना। याद रखिएगा, क्वेश्चन आता है भाई, संगीत के लिए अगर आप देखेंगे तो आपका क्या फेमस है? ग्वालियर फेमस है ना, ग्वालियर जाना जाता है। तो भैया राजा मानसिंह तोमर जो है बेसिकली इन्हें कहा जाता है संरक्षक किसका? बेसिकली ध्रुपद संगीत का, है ना। और रही बात टाइम पीरियड की, तो 1486 से आपका टाइम पीरियड शुरू होता है राजा मानसिंह तोमर का, और 1517 के आसपास तक का ये टाइम पीरियड रहा होगा, है ना। और इस टाइम पे आप देखेंगे तो काफी ज्यादा जो है, अगर आप देखेंगे ग्वालियर का जो टाइम है आर्ट्स और बाकी के मामले में, है ना, आर्ट्स के मामले में हो गया, इसके अलावा आपका आर्किटेक्ट के मा-, मामले में हो गया, है ना, आर्किटेक्चर के मामले में हो गया, तो गोल्डन एज कहा जाता है इनके टाइम को, है ना, गोल्डन एज कहा जाता है इस टाइम को अगर आप देखेंगे बेसिकली, क्योंकि भाई साहब इन्हीं के दौरान बहुत सारी आर्किटेक्ट जो, अ, अ, चीजें हैं वो बनी। जैसे अगर मैं एग्जाम के तौर पे देखूं तो मान मंदिर जो हो गया, है ना, गुजरी महल हो गया बेसिकली आपका, है ना। तो ये बेसिकली ग्वालियर फोर्ट में बेसिकली इन्हीं के टाइम पर आप देखेंगे, देखने को मिलता है। इसके अलावा आप देखेंगे मानसिंह तोमर संगीत विश्वविद्यालय भी है, इस पे भी क्वेश्चन आ सकता है कि मानसिंह तोमर संगीत विश्वविद्यालय कहाँ पर है, वो ग्वालियर में है, इसे थोड़ा सा आप ध्यान रखिएगा। 2008 में MP गवर्नमेंट ने बाकायदा स्टैब्लिश किया है, है ना, तो ये भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, इस पे भी आपको क्वेश्चन आ सकता है, है ना। तो ग्वालियर का इतिहास देखेंगे तो बेसिकली आपका ग्वालियर का इतिहास भी बहुत बड़ा इतिहास है, छोटा मोटा इतिहास नहीं है कि बस सिंधिया का, उसके पहले भी बहुत बड़ा इतिहास रह चुका है, तो वो भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, क्योंकि तोमर जो थे काफी फेमस थे। तोमर अगर मैं बात करूं, है ना, तवा घर जो है बेसिकली मुरैना वाला एरिया, वहां से बेसिकली आप देखेंगे, है ना, वो है। और फाउंडर की अगर मैं बात करूं तो वीर सिंह जो थे तोमर डायनेस्टी के क्या थे, फाउंडर थे। तो याद रखिएगा वीर सिंह जो थे बेसिकली तोमर डायनेस्टी के फाउंडर थे, है ना, वीर सिंह, है ना, ये तोमर डायनेस्टी के फाउंडर थे तेरह सौ चौरानवे एडी के आसपास, तेरह सौ चौरानवे, तेरह सौ चौरानवे एडी का टाइम पे ये रहे बेसिकली आपके फाउंडर। तो ये भी याद रखिएगा, तोमर में अगर फाउंडर पूछ ले कि तोमर के डायनेस्टी के संस्थापक कौन है, है ना। इसके अलावा आप देखेंगे वीर सिंह देव और लोक करके इनकी बुक है, है ना, जो इन्होंने लिखी है, ये भी याद रखिएगा। इसके अलावा आप देखेंगे बेसिकली आपका वीर सिंह के देव के बाद बहुत सारे राजा आए, लेकिन फेमस में आप देखेंगे तो मान सिंह तोमर का नाम ज्यादा आपको देखने को मिलता है, है ना। तो मान सिंह तोमर ने एक तो ग्वालियर का किला हो गया, दूसरा गुजरी महल हो गया, मान टेम्पल हो गया, है ना, ये सब बेसिकली आपके मान सिंह तोमर के ही नाम पे जाते हैं। इसके अलावा इनका आप देखेंगे 1517 में इब्राहिम लोदी क्या होता है, बेसिकली क्या कर देता है, अटैक कर देता है ग्वालियर को, है ना, और बेसिकली आपका क्या ले लेता है, कंट्रोल पूरा का पूरा ले लेता है। तो एक क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि भैया किस दिल्ली सुल्तान ने बेसिकली ग्वालियर के उस पर अटैक किया, तो ये भी याद रखिएगा भाई इब्राहिम लोधी जो था अटैक किया था ग्वालियर पे 1517 में, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। इसके अलावा किसके साथ में युद्ध हुआ, तो मान सिंह तोमर के साथ में ही बेसिकली आपका क्या हुआ था, युद्ध हुआ, है ना, क्योंकि भाई अटैक हुआ तो उस टाइम पे यही थे, है ना, तो दोनों के बीच में युद्ध चला। तो ये भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, इस पे भी आपको क्वेश्चन आ सकता है कि किससे बेसिकली आपका क्या हुआ, युद्ध हुआ। इसके अलावा अगर मैं बात करूं इनकी डेथ के बाद इनके बेटे आते हैं विक्रमादित्य, है ना, जिन्हें ग्वालियर का राजा बनाया जाता है, और वो आखिरी राजा होते हैं बेसिकली कहाँ के, ग्वालियर के, यानी मतलब तोमर डायनेस्टी की अगर मैं बात करूं तो तोमर वंश के जो आखिरी राजा हैं तो इनके बेटे मानसिंह तोमर के जो कि थे विक्रमादित्य, ये याद रखिएगा, है ना। और उसके बाद आप देखेंगे उसके बाद उनका भी वो हो जाता है, है ना। तो ये चीजें आप देखेंगे लगभग 125 साल आप देखेंगे, है ना, आपका चला। एक सौ, अ, तेरह सौ चौरानवे में शुरू होती है कहानी तोमर वंश की और उसके बाद ये पूरी की पूरी क्या हो जाती है, खत्म हो जाती है। तो ये भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं, which of the following ruler fought with king Bhoj. अ, राजा भोज के साथ किसने लड़ाई की आपको बताना है। ऑप्शन में आपका इंद्ररथ है, कीर्तिराज है, गंगादेव है और उपयुक्त सभी हैं। तो मेरे हिसाब से ये क्वेश्चन तो ऐसा है कि आप तुरंत बोलोगे कि सर ऑल ही कर दो आप, तो सभी से लड़ाई हुई थी, है ना, बिल्कुल। चलिए तो जल्दी से बताइए भाई किन किन से इनकी र-, लड़ाई हुई। तो मेरे हिसाब से ये आप तुरंत बता देंगे कि भाई सभी से सर इनकी लड़ाई रही, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए 28 जनवरी वाले के भरोसे अभी मत रहिए, क्योंकि जो भी होगा इस एक वीक के अंदर पता चल जाएगा आगे बढ़ना है कि नहीं बढ़ना है। और नहीं बढ़ी तो फिर आप बोलोगे कि सर टाइम कम पड़ गया, तो अभी पढ़ लीजिए, जिस दिन डेट आ जाएगी उस दिन मैं खुद वीडियो ला के बता दूंगा कि डेट आगे बढ़ रही है, है ना। तो ये चीज आपको करनी है। अभी तो फिलहाल आप रखे रहिए, पढ़ते रहिए, क्योंकि भाई भरोसा नहीं है गवर्नमेंट का कब आपका वो हो जाए, है ना। तो इसका तो आंसर ऑल दी अबव है, है ना, ऑल दी अबव आप देखेंगे यहाँ पर आपको आंसर देखने को मिलेगा। बिल्कुल अगर मैं बात करूं यहाँ पर तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, राजा भोज पे क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है, है ना। चलिए तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। हाँ, इसके अलावा आप देखेंगे राजा भोज ने ना काफी युद्ध लड़े। ये तो कुछ ही राजा थे, इसके अलावा बहुत सारे राजा हैं, जैसे आपका सिलहार काशी देव करके थे, जिनका कोंकण एरिया जो है उसमें कंट्रोल था, उन्हें हराया। इसके अलावा आप देखेंगे इंद्रनाथ जो थे आदि नगर के, बेसिकली है ना, इंदिरा रथ जो थे ये आदि नगर के शासक थे, आदि नगर के बेसिकली क्या थे, शासक थे, इनको हराया, है ना। इसके अलावा आप देखेंगे आपका इनका जो एरिया था वो जो महानदी वाला एरिया है ना, महानदी वाला जो एरिया है बेसिकली आपका, है ना, उड़ीसा वाला पार्ट तक आप सोचोगे वो बेसिकली आपका क्या है एरिया था आदि नगर वाला, तो उसको हराया। इसके अलावा आप देखेंगे उन्होंने कीर्ति राज जो थे बेसिकली साउथर्न गुजरात वाला जो पार्ट है ना, इनका जो राज था कीर्ति राज का साउथर्न गुजरात वाला जो पार्ट था, है ना, दक्षिणी गुजरात वाला जो पार्ट था वहां के बेसिकली राजा रहे, वहां पर इनको लड़ाई करके इनसे हराया। इसके अलावा आप देखेंगे महमूद गजनबी से भी इनका क्या हुआ, बकायदा युद्ध हुआ, ये भी याद रखिएगा राजा भोज से, है ना। हाँ, तो ये भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा इनकेस कभी क्वेश्चन आ जाए। इसके अलावा गंगदेव की बात करूं तो कलचुरी राजा थे गंगदेव, है ना, कलचुरी राजा थे गंगदेव।
इनको हराया कलचुरी राजा को, है ना। तो ये भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। और बाकी बहुत सारी चीजें हैं जो इस पे पूछी जा सकती हैं, लेकिन जो मैंने आपको बता दी चीजें यही इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए देखिए, अभी तो मैं सिंपल कहूँगा सर क्या इतना प्रश्न कठिन प्रश्न आते हैं कि हम कैसे कर पाएंगे। अब देखिए ये क्या कर सकते हैं, गवर्नमेंट की नीति है कि भाई सेट वालों को 45 दिन का टाइम और बाकी वालों को ज़्यादा टाइम दे दिया, तो ये गवर्नमेंट की नीति है, अब क्या कर सकते हैं। लेकिन अभी तो कोशिश यही चल रही है काफ़ी स्टूडेंट्स की भी, और काफ़ी स्टूडेंट्स ने ज्ञापन भी दिया है कि आगे बढ़ाई जाए 28 जनवरी वाली डेट, है ना। तो हो सकता है कुछ ना कुछ हो, लेकिन अभी अपन ये नहीं कह सकते कि हाँ 100% ही होगा। आप बस ये कर सकते हो कि भाई आराम से अभी क्या कर लो, तैयारी कर लो, अगर बढ़ गई तो अच्छी बात है, एक तरह से तैयारी हो जाएगी, और नहीं बढ़ी तो फिर आपका दिक्कत हो जाएगी, है ना। हाँ, अभी हिंदी की लॉन्च नहीं हुई है, कुछ दिन में अगर होता है तो इस वीक में मैं देखता हूँ, हो जाएगी तो लॉन्च करवा दूंगा, है ना। चलिए, which ruler are credited with establishing Parmar dynasty. जी हाँ, परमार वंश की स्थापना का श्रेय किस शासकों को जाता है ये आपको बताना है। जी हाँ, परमार के पहले जो रहे होंगे, है ना, अब ये आपको बताना है। तो बेसिकली किसके उसमें बेसिकली आप देखेंगे ये आपको बताना है परमार। चलिए बताइए भाई, परमार की बात हो रही है यहां पर। हाँ बिल्कुल परमार। हाँ भाई, उस टाइम पे किसने आपका हराया, ये एक तरह से पूछा जा रहा है एक्चुअली में, है ना। हाँ, which ruler are credit with establishing Parmar family. Parmar family मतलब कहां से निकल के आई ये आपको बताना है। हाँ, एक तरह से होता ना कि गवर्नर बना दिया वहां का, तो फिर वहां पर बोला आप राज कर लो, तो इस तरह से एक तरह से आप कह सकते हो यहाँ पर, है ना। हाँ, इस तरह से आपको बोला जा रहा है। तो अगर आप देखेंगे तो बेसिकली परमार जो थे, है ना, वो फ्यूडेटरी रहे किसके, राष्ट्रकूट के, है ना। याद रखिएगा जो राष्ट्रकूट है उनके फ्यूडेटरीज रहे। और उसी टाइम पे आप देखेंगे लगभग आप देखेंगे तो जो 812 एडी के आसपास की बात होगी, है ना, राष्ट्रकूट राजा जो थे जिनका नाम था नागभट सेकंड, है ना, को हराया बेसिकली आपका, है ना, कॉन्कर किया मालवा। प्रतिहार राजा थे नागभट भट्ट सेकंड, इसको हरा के बेसिकली आपका क्या मालवा पे बेसिकली कब्जा किया था, है ना, 812 एडी के आसपास में। तो राष्ट्रकूटों को कहा जाता है बेसिकली आपका क्या, उन्होंने ही एक तरह से क्या कहोगे सहायता की, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, है ना।
हाँ बिल्कुल, गोविंद थर्ड अगर आप देखेंगे तो राजपूत राजा थे गोविंद तृतीय। गोविंद तृतीय जो थे, जिन्होंने बेसिकली आपका प्रतिहार, प्रतिहार जो राजा थे नागभट्ट, इनको हरा के बेसिकली आपका क्या किया था, मालवा पे कब्जा किया था। तो याद रखिएगा 812 आईडी में। तो एक्चुअल में आप देखेंगे कृष्णा फर्स्ट या उपेंद्र जिसको कहें तो वो जाना जाता है, लेकिन कई जगह आपको हो सकता है कि ये मिल जाए कि गोविंद थर्ड, है ना, लेकिन वो नहीं है, वो राजपूत राजा थे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है वो इस ऑथर ऑफ नव सहस्रकथा के लेखक जो हैं वो इस ऑथर ऑफ नव सहस्रकथा। अब ये बुक वाले क्वेश्चन काफी आते हैं ना, ये जो बुक वाले क्वेश्चन हैं खासकर एक क्वेश्चन मान लो एग्जाम में आपको देखने को मिल सकता है, यहाँ पर बुक वाले क्वेश्चन पे आराम से आपको देखने को मिलेगा, है ना। हाँ चलिए बताइए, बुक वाला देखिए एक question historical point of view से आपको आ सकता है। राजा भोज है, केशवदास है, पन्नी है और परिमल है, है ना। हाँ चलिए जल्दी से बताइए। नहीं, राजा भोज तो नहीं थे भाई, है ना। इसके लेखक अगर आप देखेंगे तो वो थे परिमल, है ना। परिमल जो है इसके लेखक थे। परिमल की बात करें तो पद्मा गुप्ता परिमल, है ना, पद्मा गुप्ता परिमल, पद्मा गुप्ता परिमल जो है बेसिकली क्या थे, कोर्ट पोएट थे, है ना, दरबारी कवि थे। किसके, तो राजा परमार जो थे, परमार वंश के राजा थे बेसिकली सिद्धू राज, है ना। सिद्धू राज के बेसिकली क्या रहे, ये दरबारी कवि रहे। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन आ सकता है, है ना। और <clears throat> इसके अलावा आप देखेंगे नव सहचरिता जो है, है ना, ये इनके द्वारा ही लिखी गई है, है ना। और बेसिकली आप देखेंगे मुंजा जो थे परमार राजा, राजा मुंज जो थे ये परमार राजा थे, इनके भाई थे सिद्धू राज, है ना। इनके भाई कौन थे, सिंधु राज, है ना, सिद्धू राज जो कि राजा भोज के पिता, है ना, राजा भोज के बेसिकली पिता थे। इनके दरबारी कवि कौन थे बेसिकली आपके, है ना, इनके दरबारी कवि बेसिकली आपका याद रखिएगा परिमल, है ना। उसी टाइम पे आप देखेंगे बेसिकली आपका मेंशन है। तो पद्मा गुप्ता परिमल आपको देखने को मिल जाए तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, कई जगह पद्मा गुप्ता ही लिखा होगा, कई जगह पूरा नाम आपको देखने को मिलेगा पद्मा गुप्ता परिमल, तो ये भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। कई जगह ऑप्शन में पद्मा गुप्ता बस दे दे तो ये नहीं कि सर ने तो बताया ही नहीं पद्मा गुप्ता के बारे में, ठीक है, तो ये ध्यान रखना।
चलिए अगला क्वेश्चन है, वो was actual founder of Kalachuri dynasty Mahishmati. जी हाँ, कलचुरी वंश की स्थापना किसने की? माहिष्मती वाला जो है आपका कलचुरी वंश, इसकी स्थापना की बात हो रही है यहाँ पर। देखो अगर आप कलचुरी की बात करें तो कलचुरी वंश को दो भागों में बांटोगे आप, एक हो गई माहिष्मती शाखा और एक हो गई त्रिपुरी शाखा, है ना। दो पार्ट में बढ़ती है कलचुरी जो वंश है आपका, कलचुरी वंश जो है दो पार्ट में बनता है, एक तो आपका त्रिपुरी वाला पार्ट हो जाता है, दूसरा आप देखेंगे तो आपका महिष्मती वाला पार्ट हो जाता है, महिष्मती वाला पार्ट हो जाता है। तो त्रिपुरी वाला और महिष्मती वाला, तो यहाँ पर महिष्मती वाले पार्ट की बात हो रही है। तो महिष्मती अगर आप देखेंगे तो बेसिकली आपका दो सौ अड़तालीस कलचुरी संवत जो होता है, है ना, वो बेसिकली आपका कहलाता है। और यहां पर आपको क्वेश्चन आ सकता है। चलिए बताइए, कलचुरी वंश के संस्थापक महिष्मती वाले, हाँ, कृष्णा राजा, शंकर रागन, बुधराज और वामराज। तो याद रखिएगा कृष्णा राज, है ना, कृष्णा राजा जो हैं बेसिकली आपके क्या है, कलचुरी वंश के संस्थापक के रूप में जाने जाते हैं। अगर मैं बात करूं, है ना, तो हाँ, कृष्णा राज 550 एडी से 575, है ना, याद रखिएगा। कृष्णा राज के बाद उनके बेटे बेसिकली शंकर गना, और ये कृष्णा राज के बेटे हैं सन, और बुद्धा राज फिर इनके बेटे हैं, तो ग्रैंड सन लगे बेसिकली आपके कृष्णा राज के बुद्धराज, ये याद रखिएगा। तो ये तीन जो राजा हैं ये काफी फेमस रहे। और कलचुरी में आप देखेंगे तो बेसिकली आपको फाउंडर माना जाता है कृष्णराज को, ये याद रखिएगा। इसके अलावा एरिया की बात करें तो जबलपुर हो गया, और ये वाला जो एरिया है ये आपको देखने को मिलेगा, तो वो थोड़ा सा इसको भी ध्यान रखिएगा। जबलपुर हो गया, नासिक हो गया, अमरावती हो गया, है ना, और बेतुल वेतुल वाला हिस्सा हो गया, तो ये पूरा आपको देखने को मिलेगा, है ना, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। और त्रिपुरी वाले की बात करें तो त्रिपुरी वाले में आप देखेंगे तो जो त्रिपुरी है तो वो आपके कौन है, वम राजा है, है ना, ये वम राजा है, वन राजा नहीं है ना, वम कर लो इसको, वम राजा जो है त्रिपुरी वाले फाउंडर है, ठीक है, तो ये याद रखिएगा, फाउंडर ऑफ त्रिपुरी कलचुरी वाला पार्ट जो है वो आपकी वमराज है, ये याद रखिएगा इनकेस क्वेश्चन आ जाए, है ना, तो इनको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। और त्रिपुरी मतलब क्या, प्रेजेंट डे जबलपुर वाला जो एरिया है वो आपका कहलाता है त्रिपुरी, ठीक है। चलिए अगला है, परमार वंश के किस शासक ने अपनी राजधानी उज्जैन से धार कर दी थी। अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि भाई कौन ऐसे राजा थे परमार वंश के जिसने अपनी राजधानी उज्जैन से बेसिकली क्या कर दी, धार कर दी, ये आपको बताना है भाई साहब। चलो बताओ। हाँ, परमार वंश के वो राजा जिसने अपनी कैपिटल को उज्जैन से बेसिकली क्या कर दिया, धार कर दिया, ये आपको बताना है। हाँ, चलिए बताइए भाई साहब। हाँ अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया था, थोड़ी देर पहले ही बताया था। हाँ बेयर सिंह है ना, बेर सिंह जो है बेसिकली अगर आप पढ़ेंगे, बैर की कई जगह आपको बैर, बिल्कुल ये बैरकिंग लिखा मिलेगा, कई जगह बैर सिंह लिखा मिलेगा, है ना, तो कंफ्यूज मत होइएगा। हाँ चलिए बिल्कुल डी ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा, डी ऑप्शन, बैर सिंह सेकंड है ना, बैर सिंह द्वितीय जो है, बैर सिंह सेकंड लिख लो इसको, बैर सिंह सेकंड जो है इन्होंने बेसिकली आपका क्या किया था, उज्जैन से कैपिटल को क्या कर दिया, शिफ्ट धार कर दिया, ये याद रखिएगा, क्वेश्चन आपको आ सकता है। बैर सिंह जो है बिल्कुल है ना, ये याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ थोड़ी देर पहले ही बताया था। अगला है मध्य प्रदेश के बैतूल जिले का तिवारी खेड़ प्रशस्ति किस वंश से संबंधित है? जी हाँ, तिवारी खेड़ की बात हो रही है, बैतूल का तिवारी खेड़ जो है वो किससे रिलेटेड है ये आपको बताना है। हाँ तिवारी खेड़ प्रशस्ति जो है बैतूल का वो किससे रिलेटेड है ये आपको बताना है। चलिए पढ़ा इसके बारे में तिवारी खेड़। अब इंस्क्रिप्शन पे देखो, काफी इंस्क्रिप्शन है, ऐसे बहुत सारे इंस्क्रिप्शन है आपको जो कि पढ़ने पड़ेंगे भाई साहब, है ना। अलग अलग वंश के इंस्क्रिप्शन जो है मध्य प्रदेश में मिले हैं, तो उसको डिटेल में आप पढ़ोगे तब समझ में आएंगी चीजें। हाँ कौन से वंश का था तिवारी खेड़ बैतूल में, है ना, ये आपको बताना है। चलिए तो याद रखिएगा आपका दो जगह आप देखेंगे बिल, बिल्कुल आपका, है ना, एक तो आपका तिवारी खेड़ हो गया, दूसरा गुई खेत करके है, दो जगह है, है ना, एक तो तिवारी खेड़, दूसरा गुई खेत। ये राष्ट्रकूट जो राजा रहे, राष्ट्रकूट वंश जो रहा, इससे संबंध रखता है, है ना, ये याद रखिएगा। इनकेस क्वेश्चन आपको आ जाए तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। तिवारी खेड़ इंस्क्रिप्शन जो है बैतूल में राष्ट्रकूट राजा जो है दुर्गा राजा, गोविंद राजा, स्वामी राजा और नाना राजा जो है मेन राष्ट्रकूट किंग रहे, उनके बारे में आपको देखने को मिलेगा बेसिकली इन जो इंस्क्रिप्शन मिला था तिवारी खेड़ से, है ना, तो राष्ट्रकूट से संबंधित है, याद रखिएगा। अगला है the fort of Bandhavgarh located in which district of Madhya Pradesh. जी हाँ, बांधवगढ़ का किला किस डिस्ट्रिक्ट में आता है मध्य प्रदेश के, ये आपको बताना है। बांधवगढ़ का किला, तो मेरे हिसाब से बांधवगढ़ का किला तो आप तुरंत ही बता देंगे भाई साहब, है ना। हाँ बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व, है ना, बांधवगढ़ नेशनल पार्क, है ना, क्वेश्चन आ जाएगा बांधवगढ़ नेशनल पार्क कहाँ पर है, बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व कहाँ पर है, या बांधवगढ़ का किला कहाँ पर है। बांधवगढ़ का मतलब क्या है भाई, है ना, नाम ही है ब्रदर्स फोर्ट, है ना, बांधवगढ़ मतलब ब्रदर्स फोर्ट, है ना, ये याद रखिएगा। कहाँ पर आता है, उमरिया में आपका लगता है, मेरे हिसाब से सभी को क्लियर होगा ये, है ना, इस पे कोई डाउट नहीं होगा। इसके अलावा अगर मैं बांधवगढ़ के किले की बात करूं तो बांधवगढ़ का किला जो है बेसिकली बनवाया गया था राजा विक्रमादित्य सिंह के द्वारा, जो कि रीवा के राजा थे, है ना, राजा विक्रमादित्य सिंह, राजा विक्रमादित्य सिंह के द्वारा बेसिकली ये किला क्या था, ऑफ रीवा के द्वारा बनवाया गया था बांधवगढ़ का किला, है ना, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। इसके अलावा बेसिकली यहाँ पर आप देखेंगे फेमस बिल्डिंग भी है, है ना, छिपरा कुंड होगी, योगी समाधि हो गई, है ना। और यहीं पर आप देखेंगे आपके जो राजा थे मार्तंड सिंह, उन्हें बेसिकली वाइट टाइगर जो है यहीं पे आपको देखने को मिला था, है ना। वाइट टाइगर जो है मोहन, है ना, जिसका नाम आप हमेशा सुनते हैं, मोहन जो है वाइट टाइगर। और इसी के बच्चे आज की डेट में आप देखेंगे, इसी के बच्चे क्या, बच्चे के बच्चे जो है आज की डेट में जो मार्तंड सिंह के नाम पर बेसिकली आपकी क्या है टाइगर सफारी है मुकुंदपुर सतना में, है ना, तो उसी के बच्चे आप देखेंगे पूरे के पूरे देखने को मिलते हैं। चलिए अगला है मदन महल का किला जो है ये कहाँ पे आता है। तो मेरे हिसाब से बहुत ही इजी क्वेश्चन है जो आपको ये पूछा गया है, लेकिन इस पे क्वेश्चन काफी बन सकते हैं मदन महल के किले पे, है ना। और इसी के पास में देखेंगे मदन महल किले के पास में बैलेंसिंग रॉक भी है, अगर आपने देखा होगा, है ना, बैलेंसिंग रॉक इसी किले के थोड़ा सा उसी एरिया में ही है। और जबलपुर आपको पता है एरिया ही है, मदन महल स्टेशन भी है आपका मदन महल, बिल्कुल जबलपुर से जस्ट पहले वाला स्टेशन आप देखेंगे तो मदन महल स्टेशन के नाम से भी जाना जाता है, है ना। इसके अलावा आप देखेंगे बेसिकली यहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, बट इतनी चीजें आप जो है यहाँ पर ध्यान रखिएगा, हो सकता है यहाँ पर क्वेश्चन आपको देखने को मिले। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है गोलकी मठ जो है इसका दूसरा नाम क्या है। जी हाँ, गोलकी मठ का दूसरा नाम क्या है ये आपको बताना है। गोलकी मठ, हाँ चलिए गोलकी मठ, तो मेरे हिसाब से अगर आप पढ़ेंगे गोलकी मठ के बारे में तो ये चौसठ योगनी मंदिर है बेसिकली आपका, है ना, चौसठ योगनी मंदिर। इसका ही दूसरा नाम आप देखेंगे गोलकी मठ है, है ना।
हाँ, चौसठ योगिनी फेमस टेंपल है जबलपुर का, है ना। और वही भेड़ा घाट के पास में आप देखेंगे आपका चौसठ योगिनी मंदिर है। और बेसिकली चौसठ योगिनी मंदिर नाम से समझ में, चौसठ यहाँ पर आप देखेंगे तो माँ दुर्गा की मूर्तियां हैं, है ना। माँ दुर्गा की बेसिकली यहाँ पर आपको मूर्तियां देखने को मिलेंगी, चौसठ की चौसठ, है ना, माँ दुर्गा की, है ना। और आप देखेंगे यहाँ पर बेसिकली भेड़ा घाट अगर आप कभी गए हो, है ना, बिल्कुल अगर आप भेड़ा घाट गए हो तो भेड़ा घाट वाला जो एरिया ये उसी के पास में ही है चौसठ योगिनी मंदिर, है ना। एकदम सीढ़ी चढ़ के जाना पड़ता है ऊपर, और ऊपर आप देखेंगे तो एकदम सर्कुलर, एकदम गोल है और भगवान शिव का मंदिर है और चारों साइड आप देखेंगे पूरा 360 डिग्री के रूप में तो ये मूर्तियां बनी हुई हैं, जो कि कुछ कुछ टूटी टाटी भी हैं, क्योंकि भाई इतने फॉरेन अटैक हुए तो जाहिर सी बात है ये चीजें हुई हैं, टूटी हैं। और लगभग आप देखेंगे तो 1000 एडी के आसपास का मंदिर है, आप सोच लीजिए 1000 एडी के आसपास का ये मंदिर है चौसठ योगिनी टेम्पल। ऐसे ही आप देखेंगे चौसठ योगिनी टेम्पल जो है ना, ये एक आपका कहाँ पर है, बेसिकली खजुराहो में भी है, तो उससे कंफ्यूज मत होइएगा, ये जबलपुर वाला है और ये खजुराहो में भी आप देखेंगे चौसठ योगिनी टेम्पल आपको मिलेगा, है ना। तो वो भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन आपको आ सकता है। और जाहिर सी बात है जबलपुर का वो है और किसके द्वारा बना है आपको बताना है, किसने स्टैब्लिश किया। मालवा के जो मुस्लिम शासक रहे, है ना, मालवा के जो सुल्तान रहे, है ना, वो आपको बताना है। हाँ चलिए बताइए, क्योंकि आपको पता होगा दिल्ली सुल्तान जो थे तो उन्होंने खुद तो डायरेक्ट कब्जा नहीं किया, उन्होंने क्या भेजे, अपने गवर्नर भेजे, और गवर्नर ने MP के अलग अलग एरिया में अटैक किया और वहां के क्या बन गए, गवर्नर बन गए, वहां पर उन्होंने वो कर दिया। लेकिन जैसे ही मुगल पीरियड शुरू हुआ, क्योंकि दिल्ली सुल्तान हो चुके थे कमजोर, तो भाई अब मुगल पीरियड, तो इन्होंने इंडिपेंडेंट ही अपने आप को वहां का क्या कर दिया, गवर्नर ने, दिल्ली सुल्तान ने घोषित कर दिया। तो वो थे दिलावर खान, है ना, याद रखिएगा दिलावर खान जो है बेसिकली आपके क्या है, बेसिकली गवर्नर थे बेसिकली मालवा के, है ना। और आप देखेंगे जब तुगलक डायनेस्टी का टाइम था उसी टाइम पे ये रहे। उसके बाद आप देखेंगे दिलावर खान जो है बेसिकली आपका, है ना, और उसके बाद उन्होंने खुद को एज अ इंडिपेंडेंट कर दिया और बोला कि नहीं भाई हम तो अपने ही अलग हो जाएंगे। और जो कैपिटल थी दिलावर खान की, तो याद रखिएगा धार, है ना, धार जो रही इनकी कैपिटल रही, राजधानी रही। इसके बाद दिलावर खान के जो पुत्र हैं, है ना, दिलावर खान के जो पुत्र बेटे जो रहे वो थे होशंग शाह, है ना। होशंग शाह पे क्वेश्चन आ सकता है, होशंग शाह घोरी, है ना, होशंग शाह, होशंग शाह गौरी इनके पुत्र। फिर ये आपका क्या हो गए, मालवा पे बेसिकली विराजमान हो गए। कैपिटल इन्होंने धार से आपका क्या कर दिया, चेंज कर दिया। धार पहले कैपिटल थी, है ना, धार से कैपिटल इन्होंने बदल के क्या कर दी, सदियाबाद कर दी, जिसे मांडू के नाम से जाना जाता है। सदियाबाद उस टाइम पे कहते थे, लेकिन वर्तमान आप देखेंगे तो मांडू, है ना। तो इन्होंने कैपिटल अपनी क्या कर दी, मांडू कर दी, ये याद रखिएगा होशंग शाह ने, है ना। इसके अलावा आप देखेंगे मौला मस्जिद, जो कि राजा भोज मैंने बताया था, भोजशाला, है ना, बिल्कुल कमाल मौला मस्जिद हो गई, ये इसी पीरियड की मस्जिद है, है ना, जिसको लेकर आप देखेंगे हिंदू और मुस्लिम में विवाद भी होता है। बसंत पंचमी के दौरान क्लैश भी हो गया था हिंदू मुस्लिम का। तो एक तो ये हो गई जो कि धार में है। ऐसे ही आपकी लाल मस्जिद, है ना, ये भी धार में है, लाल मस्जिद हो गई, है ना, ये भी आप देखेंगे धार में है लाल मस्जिद आपकी। इसके अलावा आप देखेंगे दिलावर खान मॉस्क्यू जो है, है ना, दिलावर खान के नाम से भी मॉस्क्यू है, याद रखिएगा, इनके नाम से भी मस्जिद है, दिलावर खान मस्जिद, ये आपकी मांडू में है ना, दिलावर खान मस्जिद जो है बेसिकली आपकी मांडू में है, है ना, ये याद रखिएगा। इसके अलावा आपका आ, मलिक मुग मस्जिद जो है ये भी आपकी क्या है, मांडू में। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा इनकेस आपको क्वेश्चन यहाँ पर देखने को मिले। और होशंगाबाद जिसे हम कहते हैं, है ना, तो ये भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, उन्हीं से रिलेटेड होगी, है ना। चलिए अगला है, आईसीटी की एक दो दिन में चालू हो जाएगी क्लास, है ना, एक दो दिन में आईसीटी की भी चालू हो जाएगी। मान के पंद्रह तारीख से ही आईसीटी चालू करेंगे अपन, पंद्रह से आईसीटी एंड करंट अफेयर लगातार चलेगी ये, एक घंटा फिर डेली एग्जाम तक। डेट आगे बढ़ गई तो भी चलेगी और डेट नहीं आगे बढ़ी तो भी चलेगी। तो पंद्रह से अपन चालू करेंगे आईसीटी एंड करंट अफेयर। चलिए अगला है, यहाँ पर जोड़ी मिलानी है, कौन सा कहाँ पर है, तो मेरे हिसाब से ये क्वेश्चन आप तुरंत कर पाएंगे। आ, कमाल मौला मस्जिद अभी मैंने आपको बताया, कमाल मौला मस्जिद जो है वो आपकी धार में है, है ना, और तो इसका हो जाएगा धार। और दिलावर खान का मैंने अभी बताया मांडू में है। खजराना मस्जिद जो है आपकी इंदौर में है, और मोती मस्जिद जो है आपकी कहाँ पर है, भोपाल में। तो ये direct question tourism point of view से भी आप देखोगे तो एग्जाम में इस तरह से आपको देखने को मिल सकता है, ये थोड़ा ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, वो establish the town of Mahishmati. Mahishmati जो राज्य है इसकी स्थापना जो है किसने की, ये आपको बताया। हाँ बिल्कुल, आईसीटी आज से नहीं होगी, पंद्रह तारीख से चालू होगी, है ना, हाँ पंद्रह से होगी आईसीटी की चालू, पंद्रह से।
करंट अफेयर और आईसीटी जो है पंद्रह से आपको मिलेगी, सभी के लिए होगी ये, हाँ सभी के लिए होगी बिल्कुल, क्योंकि भाई तीन यूनिट आपकी MP की पढ़नी है आपको, है ना, एक यूनिट आईसीटी पढ़नी है और एक यूनिट जो है आपकी करंट अफेयर पढ़नी है, तो ये पांच यूनिट मिलके आपका पेपर वन बनेगा। पेपर वन आपका पांच यूनिट से बनेगा ना, तीन यूनिट MP, एक यूनिट बेसिकली आपकी, तो MP की तो लगातार चल ही रही है, और आईसीटी और करंट अफेयर तीन तीन दिन करके अपन पढ़ेंगे, क्योंकि ज़्यादा करना नहीं है अपने को, है ना। लगभग पैंतालीस दिन भी आप देखेंगे तो बहुत होता है, आईसीटी इतना भी नहीं है कि आपका बहुत लंबा चले, है ना। हाँ, अगर आप चालीस दिन भी जोड़ेंगे तो पच्चीस क्वेश्चन के हिसाब से भी, अगर मैं उसमें तो मैं ज़्यादा ही क्वेश्चन करवा दूंगा, थर्टी क्वेश्चन के हिसाब से भी आप चालीस दिन भी जोड़ोगे तो बारह सौ प्लस क्वेश्चन आपके होते हैं, और बारह सौ प्लस क्वेश्चन में जो इन्फॉर्मेशन मैं आपको दूंगा वो भी आपकी अलग रहेगी, है ना, तो वो तो आपकी अलग ही रहेगी, क्योंकि एक ऑप्शन में चार ऑप्शन रहेंगे तो बारह सौ गुणा चार कर लो, तो आप सोच लो कि बहुत सारी चीजें मिलेंगी, है ना। चलिए, तो मेरे हिसाब से महिष्मती नगर की स्थापना बेसिकली आप देखेंगे तो किसे जाता है बेसिकली महिष्मती की स्थापना का श्रेय, है ना, बिल्कुल महिष्मती की स्थापना का श्रेय जाता है हय राजा को, बिल्कुल याद रखिएगा, हय राजा को महिष्मती का क्या है, श्रेय जाता है। देखिए अपकमिंग में भली शो नहीं कर रहा है, है ना, वो मत देखिए आप अपकमिंग में, कैलेंडर के हिसाब से देखिए, कैलेंडर में क्या है ना, छह अक्टूबर को जो कैलेंडर आया था उसको डाउनलोड कर लीजिए, उसमें अट्ठाईस जनवरी ही मेंशन है एग्जाम डेट, है ना, तो उसमें अपकमिंग में शो नहीं कर रहा है, वो कई बार दो दिन पहले अपडेट करती है MPPSC, कई बार चार दिन पहले अपडेट करती है, तो उसका आप छोड़ दीजिए <laughs> टेंशन, पता चले एडमिट कार्ड आ जाए हाथ में। मैं तो सिंपल कहूंगा भाई, MPPSC का जब तक आपका एडमिट कार्ड नहीं आ जाए हाथ में तब तक आप डेट वो मत कीजिए भाई। जिस दिन एडमिट कार्ड आ जाता है ना उस दिन कंफर्म होता है कि हाँ भाई एडमिट कार्ड आ गया, अब तो एग्जाम टाइम पे होंगे। और कई बार ऐसा भी हुआ एक दो केसेस में एडमिट कार्ड भी वो कर दिया गया था, उसके बाद एग्जाम को पोस्टपोन कर दिया था एडमिट कार्ड आने के बाद, है ना। तो स्टेट इंजीनियरिंग सर्विस वालों के साथ ऐसा भी हुआ था कि एडमिट कार्ड आ गया था, उसके बाद एग्जाम पोस्टपोन हो गई थी उनकी। तो ये भी ऐसी घटनाएं हुई हैं MPPSC के अभी तक इतिहास में। तो जिस दिन एडमिट कार्ड आ जाएगा ना उस दिन आप मान लेना कि हाँ भाई अब कंफर्म एग्जाम होना ही होना है, लेकिन अभी आप फिलहाल अट्ठाईस मान के चलो, है ना, ठीक है। तो है राजा जो है बेसिकली आप देखेंगे, है ना, इन्हें माना जाता है बेसिकली जो महिष्मती वाला वो है उसका बेसिकली वो, है ना। लेकिन <clears throat> पुराण में ये मेंशन है ना, अगर आप देखेंगे पुराण के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो पुराण जो थे उनमें इनका नाम मेंशन है महिष्मती के रूप में, कि महिष्मती राज में आप देखेंगे जो है कलचुरी है, है ना, ये बेसिकली आपका पुराण में मेंशन है। और ये बेसिकली आप देखेंगे जो कार।
कार्तिक वीर अर्जुन है उनके पूर्वज माने जाते हैं, है ना। और उसके बाद आप देखेंगे कई जगह आपको रा, कृष्णा राजा जो है बेसिकली ये एज अ फाउंडर मिलते हैं। ओरिजिनल फाउंडर की अगर बात करें, पुराण की बात ना करें तो पुराण के हिसाब से आप देखेंगे तो भैया है राजा है, और ओरिजिनल की बात करें तो कृष्णा राजा जो है वो आपको मिलते हैं। और उनके बाद आप देखेंगे तो कार्तिक वीर अर्जुन आते हैं, है ना। तो ये भी थोड़ा ध्यान रखिएगा, पुराण के हिसाब से माहिष्मती का माना जाता है राजा। वैसे आप देखेंगे रियल फाउंडर की अगर बात करें तो भाई वो कृष्णा राजा हैं, ये याद रखिएगा। चलिए अगला है who was the most king, question अधूरा लग रहा है। हाँ चलिए ये क्वेश्चन थोड़ा सा अधूरा लग रहा है मुझे। हम्म, चलिए क्वेश्चन ये थोड़ा सा अधूरा है। वो वाज द मोस्ट किंग राजा सबसे कौन था, नहीं क्वेश्चन अधूरा है, छोड़ दीजिए इसको, ये पूरा नहीं है क्वेश्चन। चलिए अगला है नौखंडा महल किसने बनवाया था भाई साहब। हाँ नौखंडा महल जो है ये किसने बनवाया था ये आपको बताना है। अब ये भी फेमस क्वेश्चन है, टूरिज्म से रिलेटेड क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। हाँ नौखंडा महल जो है, नौखंडा पैलेस जो है ये किसके द्वारा बनाया गया ये आपको बताना है। चलिए नौखंडा महल, हाँ नौखंडा महल किसने बनवाया? ऑप्शन में कीर्तिपाल है, लोकपाल है, रामपाल है और दिनेश पाल है। तो मेरे हिसाब से ये क्वेश्चन आप कर पाएंगे तुरंत में। हाँ, कौन से? प्रतिहार राजा, गुज्जर प्रतिहार राजा, बिल्कुल है ना। हाँ गुज्जर प्रतिहार राजा कीर्तिपाल, बिल्कुल याद रखिएगा गुज्जर प्रतिहार राजा जो कीर्तिपाल है इन्होंने बेसिकली आप देखेंगे आपका क्या बनवाया, बेसिकली आपका बनवाया नौखंडा महल, याद रखिएगा गुज्जर कीर्तिपाल राजा। हाँ गुज्जर प्रतिहार राजा कीर्तिपाल, ये याद रखिएगा, क्वेश्चन आपको आ सकता है। इसके अलावा आप देखेंगे बहुत सारे इसमें आपको देखने को मिलते हैं, है ना। नागभट्ट सेकंड मिलेंगे, वत्सराज मिलेगा, है ना, और रामभद्र, है ना, ये भी आपको देखने को मिलेंगे। चलिए क्लियर।
हाँ चलिए, तो ये थी आज की क्लास, होपफुली आपने एंजॉय की हो। तो प्लीज़ लाइक कर दें, शेयर कर दें, साथ में चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कोर्स अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो ऐप डाउनलोड कर लीजिए, ऐप पर आपको मिल जाएगा। जी हाँ, केवल और केवल 699 में, इससे कम में कहीं कुछ नहीं मिलने वाला भाई। 699 में video lecture, test series, notes, आपकी एमसीक्यू सीरीज सब आपको मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आप हमारी टेस्ट सीरीज केवल ज्वाइन करना चाहते हैं पेपर वन की, तो एक सौ निन्यानवे रुपये में मात्र अभी मिल रही है पेपर वन की टेस्ट सीरीज, वो ज्वाइन कर सकते हैं, वहां पर आपको पूरा मिल जाएगा। इसकी पीडीएफ के लिए जो स्टूडेंट्स अभी ग्रुप में ऐड नहीं हुए वो हाई करके भेज दीजिए, यहाँ पर पीडीएफ आ जाती है। और इसके पहले की पीडीएफ आपको देखनी है तो भाई साहब आप AEP ग्रुप जो है हमारा, इसे ज्वाइन कर लीजिए, यहाँ पर आपको पीडीएफ देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लो, क्योंकि भाई कोई भी एग्जाम की नोटिफिकेशन आएगी तो चैनल पे ही सबसे पहले आती है, तो भैया सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पर आपको सब्सक्राइब का ऑप्शन आएगा और बेल आइकन का ऑप्शन आएगा, उसे क्लिक कर लेना ताकि आपको वीडियोस की अपडेट मिलती रहे। तो ये क्लास यहीं तक, मिलता हूँ मैं आप लोगों।